नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे BJP के बारे में, भारतीय जनता पार्टी के बारे में। और आप सभी जानते हैं कि 6 अप्रैल को इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है। तो हम लोग देखेंगे कि BJP की स्थापना कब हुई और BJP से पहले भी एक पार्टी हुआ करती थी, उसी से कहते हैं कि ये BJP निकली हुई है, तो उस पर भी बात करेंगे। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे और इसका सफ़र किस तरह से शुरू हुआ, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि BJP ने बहुत नीचे से उठकर पार्टी आई हुई है और आज आप देखिए दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनी हुई है। हमारे देश में आप देखिए एक तरह से आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक छत्र राज कर रही है। 2014 में आपने देखा है भारी बहुमत मिला, 2019 में उससे भारी बहुमत मिला। समझ रहे हैं आप लोग? आप लोग भी एक तरह से मोटिवेशन ले सकते हो BJP से कि अगर आप लोग मेहनत करते रहते हैं तो आपको सफलता मिलना तय रहती है। और एक बात और याद रखिएगा, BJP से मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी से बाकी पार्टियों को भी कुछ सीख लेनी चाहिए, क्योंकि आप देखिए फुल टाइम की राजनीति करती है BJP, और बाकियों को देखते होंगे आप लोग कि जिस समय चुनाव होता है उसी समय ये लोग घर से निकलते हैं। और BJP को देखा होगा आप लोगों ने कि एक चुनाव का रिजल्ट आता है, दूसरे चुनाव में दूसरे दिन से ही अपना प्रचार प्रसार करने लगते हैं। मैं BJP की कोई तारीफ नहीं कर रहा हूँ, ये हमारे देश की राजनीति की हकीकत है। उत्तर प्रदेश को ले लीजिए, बिहार, राजस्थान, किसी भी राज्य को उठा के देख लीजिए और दूसरी पार्टियों को उठा के देखिए, और आप देखिए राजनीति में रणनीति बहुत कारगर होनी चाहिए और एकता बहुत जरूरी होनी चाहिए। तो BJP में अभी तक तो आप देख रहे हैं एकता ही दिख रही है। और BJP में अगर आप देखें तो कुछ नाम आप जानते होंगे, amit shah को तो आप लोग जानते ही होंगे, जेपी नड्डा साहब, atal bihari vajpayee साहब, और आप देखेंगे मोदी साहब हो गए आपके अभी वर्तमान में। और देखिए भारत में एक तरह से काफ़ी राज्यों में इसका शासन है और केंद्र में इसकी सत्ता है। और मैं एक यकीन के साथ कह सकता हूँ कि जितना मेरा राजनीति में अनुभव है, राजनीतिक विश्लेषक रह सक कह सकते हैं, जिस तरह से आप सोचिएगा कि अगर विपक्ष की यही हालत रही तो एक लंबे समय तक आगे पीछे BJP को टक्कर देने वाला कोई नहीं है। 2024 छोड़िए आप लोग, 2029 छोड़िए आप लोग, 2035, 34 तक आपको कुछ नहीं दिखाई देने वाला है, 34-35 तक भी कांग्रेस या बाकी विपक्षियों को एकता दिखानी होगी। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि आप देखिए BJP ना ऐसा नहीं है कि ये कोई बड़ी बात है। BJP में नहीं 1977 में आप सभी जानते हैं राष्ट्रीय आपातकाल खत्म होता है, चुनाव होता है, तो कई पार्टियों ने आपने देखा होगा गठबंधन करके कांग्रेस को हराया हुआ था।
और आप देखिए कि अभी BJP को बहुमत मिलने लगा, उससे पहले इसने गठबंधन करके कांग्रेस को बाहर किया सत्ता से, समझ रहे हैं आप लोग। तो भारतीय जनता पार्टी, जिसका आप लोगों को कमल चुनाव चिन्ह है और आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे गया है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना होती है 6 अप्रैल 1980 को, लेकिन इससे पहले 21 अक्टूबर 1951 में जनसंघ की स्थापना हुई और इसके संस्थापक थे श्यामाप्रसाद मुखर्जी थे। और आप सभी जानते हैं कि जनसंघ से ही निकली पार्टी है ये भारतीय जनता पार्टी। 1975 से 77 के बीच आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में indira gandhi के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था और 1977 में लगे emergency के बाद जनसंघ ने तीन अन्य पार्टियों के साथ मर्ज हो गई और जिसका नाम जनता पार्टी कर दिया गया। तो इसका 1977 में नाम क्या पड़ गया? जनता पार्टी पड़ गया। और emergency के दौरान जब कांग्रेस की प्रधानमंत्री indira gandhi ने यह निर्णय लिया था कि तब जनता पार्टी टूट गई और 1970 के चुनाव में मोरारजी देसाई के नेतृत्व में सरकार बन जाती है। और आप देखिए कि गठबंधन की सरकार थी पहली कांग्रेस, गैर कांग्रेसी सरकार, हालांकि कुछ मतभेद रहे और आप सभी जानते हैं गठबंधन बड़ी मुश्किल से चल पाता है पांच साल। तो कुछ समय के बाद उन्नीस सौ उन्यासी तक जनता पार्टी टूट जाती है और 1980 में atal bihari vajpayee के नेतृत्व में BJP का गठन होता है और वाजपेयी ने हिंदुत्व के एजेंडे के साथ पार्टी को आगे बढ़ाया था। और आप सभी जानते हैं इसकी विचारधारा की बा-, विचारधारा की बात करें तो हिंदुत्व की बात करती है। आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर में 370 हटाने की बात की हुई थी, उसे हटा चुकी है। फिर आप देखिए आप लोग बड़ी एकता की बात करती है, सबके विकास की बात करती है, समझ रहे हैं आप लोग, पुरानी संस्कृति की बात करती है। अगर BJP और संघ की बात करें हम लोग, भारतीय जनता पार्टी के बारे में कहा जाता है कि इसका उद्भव पूरी तरह से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से हुआ है, लेकिन इस पर पक्ष और विपक्ष के विश्लेषणात्मक तब मत आते हैं, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि अब तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने ही BJP को अनगिनत नेता और कार्यकर्ता दिए हैं और इसलिए BJP को समझने के साथ ही संघों को और संघ की कार्यप्रणाली को समझना भी आवश्यक है और ये जानना भी कि किस तरह से आज भी BJP और संघ एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। संघ की विचारधारा देश को लेकर पूर्णतः स्पष्ट रही है। यदि इसे हिंदुत्ववादी संगठन कहें तो कहीं से गलत नहीं होगा। राष्ट्रवादी का जनक संघ की ही वो बीज है और जिससे आज भी BJP का कमल खिला हुआ है। और मोदी साहब को देखिए, आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से निकले हुए हैं, आरएसएस से निकले हुए हैं, समझ रहे हैं आप लोग। BJP के जितने भी बड़े नेता हैं वो आरएसएस से निकले हुए नेता हैं। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक तरह से ये मान लेना चाहिए आप लोग को, क्योंकि इसी से निकली हुई पार्टी है आपकी क्या BJP. और अगर जनसंघ की बात करें हम लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की, तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना 27 सितंबर 1925 में हुई थी नागपुर में, और नागपुर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसके फाउंडर थे के बी हेडगेवार, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और अभी अगर वर्तमान बा-, बात करें तो मोहन भागवत साहब हैं, ठीक है। अगर हम लोग BJP के चुनाव चिन्ह की बात करें तो भारत के चुनाव आयोग द्वारा BJP को अप्रूव्ड चुनाव चिन्ह कमल का फूल है, क्योंकि आप जानते हैं कि चुनाव आयोग निर्धारित करता है किस पार्टी को क्या चिन्ह मिलना चाहिए, आपसे सुझाव मांगेगा फिर वो देगा। कमल भारत का राष्ट्रीय फूल है, इसे यदि पार्टी के खुद के विचारों से समझा जाए तो इस चुनाव चिन्ह में से राष्ट्रीय स्तर पर इसकी जो पहचान है उसे मजबूती मिलती है। BJP का राजनीतिक एजेंडा कल्चरल नेशनलिज्म है, मतलब कि BJP भारत की संस्कृति को बनाए और बचाए रखने की दिशा में दिशा में काम करती है। जैसे BJP में आप सभी जानते हैं गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाया, क्योंकि ये भारतीयों के लिए पवित्र जानवर है। इसी तरह ये पार्टी यूरोप के सेक्युलरिज्म के बहिष्कार की को भी प्रमोट करती है। हमारे मंदिर मस्जिदों को बनाने की बात करती है, मंदिरों को मस्जिदों को कहाँ से, ठीक है। हिंदुत्ववादी एक तरह से पार्टी आप लोग कह सकते हैं। पार्टी के मुख्य उद्देश्य भारत को इसको इसके प्राचीन सभ्यता और वैल्यूज के साथ आगे बढ़ाते हुए विश्व शक्ति बनाना है। पार्टी एक डेमोक्रेटिक स्टेट बनाना चाहती है जो कि सभी नागरिकों को कास्ट, राजनीति, सामाजिक, आर्थिक स्तर पर समान अधिकार दे। अन्य शब्दों में कहें तो BJP स्वयं को सभी दिशाओं में एक में भारत का प्रतीक मानती है और जिनमें इसका चुनाव चिन्ह भी शामिल है, जो संस्कृति और विद्या की देवी सरस्वती का भी प्रतीक है, जिनके एक हाथ में भगवत गीता भी रहती है। और आप सभी को मान लें, आपको ये बता देना चाहता हूँ, देखिए BJP मुस्लिमों को कम ही टिकट देती है। आप लोग अगर उठा के देखेंगे तो गिने चुने मिलेंगे आपको, और गिने चुने मिलेंगे जो आप सोचिए BJP के काफ़ी एक तरह से सपोर्टर हैं। और आप सोचिए कि मरना उसे मालूम रहता है कि BJP को मालूम है कि मुस्लिम उसे वोट नहीं देगा, इसलिए आप देखिए गुजरात में तो कभी ये किसी पार्टी उम्मीदवार ही नहीं बनाती है किसी को। और लोकसभा में देख लीजिए आप लोग अधिकतर BJP के जन्म से लेकर अभी तक के अगर हम लोग सफर की बात करें तो उन्नीस सौ चौरासी में जब आठवें आम लोकसभा चुनाव हुए, संपन्न हुए, और उस समय BJP एक नई पार्टी थी, इसलिए इसे केवल दो सीटें जीत सकी थी। पहली बार इसे दो सीटें मिली। और इसके बाद 1986 में लाल कृष्ण आडवाणी ने पार्टी प्रेसिडेंट का पद संभाला और पार्टी ने अगले चुनाव कुछ सालों में रफ्तार पकड़ी। तो आप समझ सकते हैं कि पहली बार BJP को दो सीटें मिली थी।
तो फिर भी हार नहीं मानी BJP ने। और आप सोचिए आज कितनी 300 प्लस पहुंच चुकी है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में BJP ने पचासी सीटें जीतकर बीपी सिंह के नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट को गवर्नमेंट को सपोर्ट किया। लेकिन बड़ा परिवर्तन तब आया जब 1990 में आडवाणी ने सोमनाथ से अयोध्या तक की रामरथ यात्रा निकाली, जिसका प्रभाव अगले चुनाव में देखने को मिला। उन्नीस सौ इक्यानवे के जो दसवीं आम चुनाव हुए तो इसमें BJP को 120 सीटें मिली। दो सीटों से आप समझ रहे हैं बढ़ती जा रही हैं, 120 सीटें मिली। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में ग्यारहवीं आम चुनाव हुए, इसमें एक सौ इकसठ सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बन गई BJP. लेकिन चुनाव में बहुमत नहीं जुटा सकी, जिस कारण atal bihari vajpayee सरकार दो हफ्तों में से ही कम दिनों में गिर गई। तेरह दिन चली थी, आप लोगों ने देखा होगा। उन्नीस सौ अंठानवे में मिड टर्म पोल होने पर BJP ने एक सौ बयासी सीटों के साथ जीत दर्ज करी और एनडीए ने वाजपेयी जी के नेतृत्व में एक साल एक महीने के लिए गठबंधन सरकार भी बनाई। और इसके पश्चात उन्नीस सौ निन्यानवे में बारहवीं आम आम लोकसभा चुनाव हुए और BJP एनडीए ने जीत दर्ज की और वाजपेयी ने एक, एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री का पद संभाला और पूरे पाँच साल तक वो प्रधानमंत्री रहे। ठीक है, तो तीन तीन, तीन बार मुख्य प्रधानमंत्री बने atal bihari vajpayee. पहली बार तेरह दिन के लिए, फिर आप देखिए तेरह महीने के लिए, फिर आप देखिए पूरे पाँच साल के लिए। दो हज़ार चार में आप देखेंगे इंडिया का Indian India signing campaign fail हो गया और जिसके कारण BJP को हार का सामना करना पड़ा। इस बार BJP को एक सौ अड़तीस सीटें मिली और ये विपक्ष में बैठे, यानी कि कांग्रेस से बुरी स्थिति नहीं रही। समझ रहे हैं आपका, देख रहे हैं चौदह भी दो हज़ार चौदह देख लीजिए, दो हज़ार उन्नीस लोकसभा में विपक्ष का नेता ही नहीं है। कांग्रेस को उतनी सीटें ही नहीं मिल पाई जितना विपक्ष को चाहिए होती है विपक्ष का नेता बनने के लिए। इस तरह BJP अब तक केंद्र में न केवल जगह बना चुकी बल्कि कई राज्यों में अपनी सरकार के साथ सफलतापूर्वक आगे बढ़ रही थी। लेकिन तब तक BJP का मुख्य कार्यक्षेत्र उत्तर पश्चिम भारत ही था। पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों में जमीन तैयार कर रही थी, लेकिन दक्षिण में BJP का कोई नाम नहीं था। इसके बाद दो हज़ार आठ में BJP का दक्षिण भारत में मुख्य धारा में पदार्पण तब हुआ जब कर्नाटक में BJP की सरकार बनती है। और कर्नाटक आप देखेंगे यहाँ आपको देखने को मिलेगा, समझ रहे हैं आपको। आज के समय में तो आप देखिए चारों तरफ आपको BJP देखने को मिल जाएगी, भली सत्ता में ना हो लेकिन नाम उसका जरूर रहता है। फिर आप देखेंगे कि दो हज़ार उन्नीस का चुनाव, दो हज़ार नौ में आपका लोकसभा चुनाव होते हैं, पंद्रहवें लोकसभा चुनाव, इसमें एक बार फिर से एनडीए हार गई, यानी कि BJP को मात्र एक सौ सोलह सीटें मिली, विपक्ष की प्रमुख पार्टी के रूप में काम किया। लेकिन दो हज़ार चौदह का साल BJP के लिए एक सुनहरा वर्ष बनकर आया, जिसमें एक नया इतिहास रच दिया और BJP को पहली बार दो सौ बयासी सीटें मिली और एनडीए को कुल 336 सीटें मिली। इस तरह पार्टी ने दो सौ बयासी सीटों के साथ पूर्ण बहुमत हासिल किया और पहली बार आप देखिए BJP को पूर्ण बहुमत मिला अकेले दम पर, और narendra modi को देश की सत्ता सौंपी गई। और आप सभी जानते हैं कि बड़े-बड़े धुरंधर 2014 में लोकसभा चुनाव हार जाते हैं। मोदी की लहर ही इस तरह से चल रही थी। अगर आप देखिए मोदी की लहर पर कोई भी चुनाव लड़ गया तो कहते हैं कि वो भी चुनाव जीत गया, जिसका कोई जनाधार ही नहीं था। फिर आप देखेंगे 2019 के आम आम लोकसभा चुनाव होते हैं और इसमें 303 सीटों पर प्रचंड जीत दर्ज करती है और इसके नेतृत्व वाली राजद यानी कि जो एनडीए है इसमें 543 लोकसभा सीटों में से तीन सौ बावन सीटों पर दर्ज की। भारी बहुमत आप देखिए BJP को हासिल होता है। और आपको बता दूं कि एनडीए देखिए BJP के सहयोगियों को मिलाकर बोला जाता है। यूपीए आप देखिए जो कांग्रेस के सहयोगी दल है ना, कांग्रेस को मिलाकर बोला जाता है। तो अभी तक आप देख रहे हैं BJP काफ़ी अच्छी मजबूत पार्टी हो चुकी है। और जनसंघ के अध्यक्षों की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन तक डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी रहते हैं। उन्नीस सौ चौवन में पंडित मौलीचंद शर्मा रहते हैं। उन्नीस सौ पचपन में पंडित प्रेमनाथ डोंगर रहते हैं। उन्नीस सौ छप्पन से अंठावन तक आचार्य डीपी घोष रहते हैं। उन्नीस सौ पैंसठ में आप देखेंगे श्री बछराज व्यास रहते हैं। उन्नीस सौ छियासठ में श्री बलराज माधोक रहते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में पंडित दीनदयाल उपाध्याय रहते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ उनहत्तर से इकहत्तर तक अपने atal bihari vajpayee रहते हैं और अच्छे प्रधानमंत्री थे। फिर आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी उन्नीस सौ अस्सी में बन जाती है तो उन्नीस सौ अस्सी से छियासी तक श्री atal bihari vajpayee इसके अध्यक्ष रहते हैं। तो याद रखिए स्थापना के समय atal bihari vajpayee अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ छियासी से नब्बे तक लाल कृष्ण आडवाणी रहते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से तिरानवे तक डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी रहते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे से अंठानवे तक श्री लाल कृष्ण आडवाणी रहते हैं। उन्नीस सौ अंठानवे से सन दो हज़ार तक श्री कोसाभाऊ ठाकरे रहते हैं और सन दो हज़ार एक से दो हज़ार, दो हज़ार से दो हज़ार एक श्री बंगारू लक्ष्मण रहते हैं। दो हज़ार एक से दो हज़ार दो तक ए के श्री के जे जन कृष्णमूर्ति रहते हैं। दो हज़ार दो से दो हज़ार चार तक एम वेंकैया नायडू साहब रहते हैं। दो हज़ार पाँच से छः, चार से पाँच तक लाल कृष्ण आडवाणी रहते हैं। दो हज़ार पाँच छः में आप पाँच से नौ राजनाथ सिंह रहते हैं। दो हज़ार दस से तेरह तक नितिन गडकरी रहते हैं। दो हज़ार तेरह चौदह में राजनाथ सिंह रहते हैं। और फिर आप देखेंगे दो हज़ार चौदह से बीस तक अमित भाई शाह रहते हैं। और आप समझिए कि अगर कांग्रेस BJP को सबसे ज़्यादा सफलता किसी के कार्यकाल में मिली तो वो है कौन? amit shah, ठीक है। और दो हज़ार बीस से अभी तक आप सभी जानते हैं जगत प्रसाद, जगत प्रकाश नड्डा, जेपी नड्डा साहब रहते हैं। और अभी भी आप देख रहे हैं कि जेपी नड्डा ही BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो यही BJP की सफलता है। और आगे क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आप लोग इसके लिए न्यूज़पेपरों से जुड़े रहिए, रहा करिएगा, फॉलो करते रहा करिएगा, ठीक है।